assalamu alaikum students hope all of you are well so once again I am before you with a new video in this video I will teach you guys about pronouns तो pronouns पर बात करने से पहले लेटिस लिंग आफ में हम थोड़ा स्टोरी पढ़ेंगे एक स्टोरी पढ़ेंगे फिर उस स्टोरी से आपको एक आइडिया मिल जाएंगे कि होता क्या है ये जो प्रोनोंस ये होता क्या है ओके तो लेट स्टोरी पढ़ना है फिर उस में से जो प्रोनोंस उसको सर्कल करना है ओके तो स्टोरी कुछ इस तरह होता है बादे चॉ нож tenant के जो बादे जू खिक तो मैंगे तरहें जाएंगे तो ऑन ठा tactical जाएंगे जो In the water, Changsuh exclaimed, You are not a fish, his friend said, How do you know whether or not this fish are enjoying the amphithos? You are not me, Changsuh said, How do you know that I do not know इस फिश और इंजाइं देम स्लविस तो स्टोडी होता है कि जो चॉंजो है और उसके एक दोस है वो कहीं पर जो रिवर बैंक है और उसकी एलाउंग से वो कहीं जा रहा होते हैं जा रहा होते हैं तो दे साथ लग वीस है कि मश्री देखा तो जो ने उससे अपने दोस हैं हो इसंट अनुरा इंजाइ्जाएं कर रहा है पना मस्ती कर रहा है इ है अपने जो अधाम स्ली आपयों तो BUT 뭐 मझे बेहा हैं पानी में अपने अप तो यह नोड़ फिश इस फ्रेंड सेड़ ओके सुरी आप इसी था तो उसकी फ्रेंड ने उससे कहा तुम मचली तो नहीं हो फिर तुम्हें कैसे मालूम कि वो इंजाई कर रहा है कि नहीं कर रहा है तुम्हें कैसे मालूम कि यह और नहीं कर रहा है तुम्हें किसे मालूम कि यह और नहीं कर रहा है तो मुझे से बात नहीं कर सकते हैं ओके फिर तुम्हें कैसे मालूम पड़ा तो उसने भी जवाब दिया फिर तुम्हें कैसे मालूम पड़ा कि मुझे उनके बारे में मालूम नहीं है क्योंकि तुम जिस तरह में उनके दिल नहीं पड़ सकता हूँ उस तरह तुम भी मेरे दिल को पढ़ नहीं सकते हो मेरे दिमाग को पढ़ नहीं सकते हैं कि मेरे दिमाग में क्या है तो यहां पे हिस लगाएं क्योंकि यह वहां पे वो मेल्स है इसलिए ही है यहां पे मैंने फी मेल्स का पिक्चर लाया इसलिए थोड़ागर बढ़ोगे हैं, ओके, तो यहां पे जो highlighted words है, वो सब क्या है, प्रूनोंस है, ओके, जिसे कि यहां पे देखो, दे, यहां पे चॉंग्जू and a friend, चॉंग्जू और उसके दोस, तो चॉंग्जू और उसके एक दोस के जगे पे हमने क्या इस्तियामाल कि यहां पे दे इस्तियामाल किए उन दोनों की जगे पे, फिर यहां पे, उन दोनों की जगे पे हमने यहां पे, how do the fish are enjoying themselves, अपने आप, तो उनकी जगे, अपने आप को नहीं, यह जो फिश है, ओके, उनकी जगे पे, फिश की जगे पे हमने यहां पे इस्तियामाल किया, फि his friend यानि उसके दोस उसके दोस के जगे पर हाँ पर his इस्तामाल हुआ है, you यहां पर स्तामाल हुआ है, me है you है, them satisfies जो highlighted words है, यह सब क्या है? pronouns है क्यों pronouns है, क्योंकि यह सारे जो words है हमने इस्तामाल किया, noun के जग़े पर यहांसेद आप लोगों को यह आईडिया आया होगा कि असल में pronouns होता क्या है तो pronoun होता क्या है यानि वो non यानि वो words जो हम noun के जगे पे इस्तिहुनल करते हैं उसको कहा जाता है pronouns अर्दु grammar में datывает है जो इसम के जगे पे इसको क्या का जाते हैं? करते हैं नोन के जगे पर, ओके, मिसाल के तोर पर, अली इस माई फ्रेंड, ही इस वाइसमें, यहां पर अली जो है, वो क्या है, प्रोनोन है, और दूसरे संट डाज में, हमने अली की जगे पर क्या इस्तियामाल किया, ही इस्तियामल किया तो यहां पे ही क्या है what is he तो यह ही क्या है यह pronoun है क्योंकि हमने इसको जगे पे इस्तियामल किया अली क्या in the same way the second sentence okay we are going for holidays next month तो यहां पे okay हम वी क्या है वी है pronouns तो हम में okay में भी आ सकता हूं میरे बाई भी आ सकते हैं मेरे फ्रेंड भी आ सकते हैं बाप भी आ सकते हैं तो उन सब के नाम लिखने के बचे मैंने यहां पे क्या लिखा we लिखा तो हम आम दोर पे प्रून है non के जिगा पे इस्तामाल क्यों करते हैं ताकि सेंटेंस में एक ही चीज बार बार रिपीट ना हो और अगर हमने यहाँ पे लिखता है, अगर वी के जगे अगर यह प्रूनों नहीं होता तो हम यहाँ पे लिखता है अली, माली, हसान, ओके, फिर महमाद, ओके, राजू, लक्ष्मान, और फिस्तान, और गोई फर होली डे नेक्समान, ओके, तो यह थोड़ा सेंटेंस बड़ा हो जाता और अजीव से भी लगता, ओके, तो काई चीज है वहाँ पे रिपीट होता, तो यहाँ पे सी ता वी लग अब हम बात करेंगे टाइपस अफ्रोंवन की, तो यह वह बात क्या प्रोंवन की होता है, यह प्रोंवन की चाहिए होते हैं, फिर इसके बड़ क्या होते हैं, तो यह उस पर बात करने से पहले, यहाँ पर हम ने एक टैबूल आपको दिया है, तो इसमें यानि कि यूजिस के बारे में जो प्रोनोंस का जो यूजिस होते हैं वो कहां कहां होते हैं कौन कौन सा केस में होते हैं हम बात करेंगे वैसे तो इसका यूजिक्टिव केस होते हैं फिर उसमें पॉसस्यू केस होते हैं तो हमने यहां पर दो ही केस की बात किया है एक है subjective pronoun दूसरा होते है objective pronouns जैसे कि you, she, he, it, we and they are use it as subject pronouns जैसे कि यह सारे जो है you, he, she, it, we, they लुब्गउची, यह सारी तरुंई जैसे उसमे उसको इस्ब्भून इसको इसको संक इसमे करते हैं subject के तोर पर इसलिए इसलिए इंको subject pronouns कहा जाते है जब भी हम इस्टा माचें में इस संक्टंस में इसको दो subject है, it was, ओके दो, यह और she, दोनों क्या है, यहां पर subject के तोर पे इस्तियामाल हुआ है, तो यह सारे जो words है, यह जो pronouns है, यह subject के तोर पे इस्तियामाल होते हैं, जैसे कि I like my brother, I, okay subject के तोर पे, he likes to play football, तो यहां पे he भी subject के तोर पे, she is my best friend, तो यहां पे she क्या है, as a subject इ इस्तियामाल होते हैं, सिंट्छस में इसको बोलते हैं, subject 99 और दूसरा होते है, object, जब object के तोर पे इस्तियामाल होते हैं, सिंट पोला जाते है, काम हो रहा होते हैं वो उबजक्ट जो काम कर रहा होते हैं क्यों क्यों होते हैं subject ओके फिर object में देखो me you he she okay I mean me you him her them as and it are use it is indirect object direct object और object अब दा प्रिपोजिशं अब देखो यह जो ऑच्प यनि तीन तरके होते हैं एक होते हैं डिर्ड अब्जक्त दुसरा होते हैं इन डिर्ड अब्जक्त तिसरा होते हैं अब्जक्त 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 अ عمل ہوتے ہیں कैसं, बाद में हम synthesizing object को होते हैं Direct object क dedicated odor, proposition क्या होते हूँ, डिर्शा हैं के बाद में sólo करें बादा है लोगें कि इडियामार कYा जना है, मिशाल के तोर पर इजाते हैं,SON, सभैमार के ढ़ल है ऐसी फ्रॉचे में Defendant ok she backs him निया ओपिए नी और है hem यहां पर कीक क्या हो रहा है him के लिए हो रहा है फिर जिसके लिए काम हो हो रहा रहा है आइ남 ने सीटविया it i can hardly see it तो यहां पर it क्या है object है they are going with us वह हमारे साथ जा रहा है यहां पर us क्या है object है it's me me क्या है object है my grandpa lives with us यहां पर us क्या है object तो जो बाकी जो यह है इसका types of pronouns है वो उसका हम next है वेडियो में उसकी हम बात उसकी उपर हम बात करेंगे okay तो आभी के लिए इतना ही hope you अब लोगों ने enjoy किया होगा okay वेडियो को okay have a nice day